नमस्कार मित्रों मैं एंटुले शुटला वहुनमार्ति टीचे स्टेनिंग कॉलेज मोल्दिहारी से। आपके समख्ष बिहार बीयक Прीट इंटरंस्ट की इस वीडियो खुलेकर के उपस्पित्रों। सबसे पहले आपने जानगे कि गोर्मार्टी टीस स्थेनी कॉलेज जो इंदिया है कि हागी इसी फिक्स, कॉलेज का पोर ERC 1413 है, मुबाई नुम्बाइल नुम्बर 58, इस दिद जानगे 996, और दोसरा नुम्बर 77, शांशाट एक त्यानगे 625 है यह जो बियो है, इसको आप पाएंगे, इसका प्रेस है कि यह फाउंदेशन यूट्यूब, इसको आप कोलते हैं तो आपके यह वीडियो सब्तमिन जाएंगे, हमारी यह तीम है, हमसरी सिक्षणों की, इस पे हम लोग बिहार इंदियर इंटर्सट की प्यारी आपको करा रहे हैं, इसे आप अधिक से अधिक अंग प्रांत करके प्रथम बरिता प्रम में इस पूरे जो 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 रहें, तो इसके पुरू भी हम आपको बता चुके हैं कि सिच्छा अभ योगिता के 25 प्रशन आपके परिक्षा में आते हैं, उन 25 प्रशनों को हल करने के लिए यह लिए अन्यथा आपको ऐसे प्रशनों को हल करने के लिए दवड़ाने की ज़रूत नहीं है, सबसे प्रमुक पारे आपको यह होना है, ज्यान जो देना है, कि आप ऐसे प्रशनों को खल करने के लिए एकदम एक आदर्स शिक्षत की परह है, अपने आपको उस्ठापित कर और वह आदर सिक्षक का जो गुन है उस गुन को प्राप्त करके देख करके समझ करके आप ऐसे व्श्णों को खल कर लेगे तो सबसे पहले आपको पहला प्षु देते हैं कि एक सिक्षक का सबसे प्रमुग कारि क्या है एक सिख्षक का सबसे प्रमुक कारी क्या है भासर देना, सिख्षन करना, बच्चों की देखरेख करना, ग्रिह कारे जाजना तो सिख्षक का सबसे प्रमुक कारी है सिख्षन करना जामने दूसरा आपसर आपको बताया सिक्षक का सबसे प्रमुक कारे है सिक्षण करना दूसरा प्रशन सिक्षक को कच्छा के अंदर पढ़ाते समय और कच्छा के बाहर आदर्स जीवन बिताना चाहिए क्यों? उसे समाज मान्यता नहीं देता मान्यता नहीं देता समाज में उसकी मान मर्यादा घट जाए ली वह अच्छात्रों का चरित निर्मार नहीं कर पाता तो आप देखें कि तीनों आप्षन में नहीं लगा ही है तो सिक्षक का कच्छा की अंदर और बाहर का सबसे अच्छा कारे है कि उसका प्रयास सफन होना चाहिए सार्चर प्रयास करना चाहिए तीसरा प्रशन एक सबस्थ सिक्षक का सबसे प्रमुकुर्ण क्या है समायोजन समायोजन संतुलित संबेव संतुलित संबेव उत्तम विचार सबीव तो आप देखें कि ये स्वस्त रूप से सिख्षक का गुण सभी है, वो समयुजन कर सके, संतुलित संभेव हो उसका उत्तम विचार हो, तो इस तरह से सभी गुण सिख्षक में होने चाहिए, अगला पसंदी सिख्षक की पूरसी हिल्म डावगार है, कि सिख्षक का गुण क्या है, आत्म विचार, आत्म विचार, आत्म निरिक्षण, स्वल अहंकार, स्वल अहंकार, परुपकार, तो आप देखें कि अगर आप एक समान साथ की रिष्षक की सोचते हैं, राजनेता की रिष्षक की सोचते हैं, राजनेता की रिष्षक की सोचते हैं, तो परुपकार नजलाता है, लेकिन स कि छक्षका सबसे पुर्ण है आत्मनेशन खुद स्वावल ओपन करना कि हम क्या पढ़ा रहे हैं कैसे पढ़ा रहे हैं पांचवा प्रश्न है यजि आपकी कच्छा में एक बालत देर से आता है तो आप उसके साथ क्या करेंगे कच्छा से उसको बाहर करेंगे उसको पीछे क पंती में बैठा देंगे देर से आने का कारण जानेंगे उसको फटका रहे है तो आप घ्यान देजिए कि एक बालत जो आपकी कच्छा में देर से आता है तो आप उने के नाते उसका कारण जाने पर्यास करेंगे, तो कीसरा आफ़ीस में सही है, उसका कारण जानेंगे, कि वह कक्षा में देर से क्यों हो आना है, अगला प्रशन भी आप बहुत ही संजीदा प्रशन है, यदि आपकी कक्षा में एक बालक बार बार प्रशन पुछता है, तो आप उसके साथ क्या करेंगे, उसको पीछे बठा देंगे, कक्षा से बाहर भगा देंगे, या उसकी समस्या का समाधान करेंगे, तो आप ध्यान दें, कि यदि बालक बार बार आपसे प्रशन पुछता है, तो इसका मतलब है, कि वह जो प्रशन लेकर के आया है, उसकी जो समस्या है, उसका समाधान करना आपका परम करते हैं तो उसकी समस्या का समाधान करेंगे छटवा प्रसन आपके है कि सिख्षक का विवहार सरार्ती कच्छा में एक सिख्षक है वो सरार्ती प्रभितिका विवहार है बार-बार मुबाईल चला रहा है किसी को कुछ लुखसान कर रहा है पड़ोस में बैठे विवच्छे को तो सिख्षक का विवहार कच्छा में विद्याले में अगर सरार्ती प्रभितिका है तो उसके साथ आप क्या विवहार करेंगे आप एक नम तपतस्थ हो जाएंगे सहाने भूत बूंड बिवहार करेंगे या कथोर बिवहार करेंगे या विनम्द और द्र् रखें कि सरार्थी वालक है तब भी आपको उसके साथ विनम और दिड़ दोनों कारे करना है। समय पर विनमरता दिखानी है और दिड़ता से पेसाना है। एक सिक्षत का प्रमुत उद्देश से क्या होता है। स्रिजनात्मक्ता, पाथ योजना, विचारों में परिवर्तत और नमनियता…. तो सभी शिख्षप होने के नादिग आपको साथ क्रियक होते हैं। स्रिजनात्म कोना होता है आपको, आपको एक पार्ट सुझेना बनाने होती है, कि आपको क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, आपके विचावों में बरिवर्थत और अन्यता हो, इसके साथ जुड़े होते हैं. नौ प्रस्ण जो आपके सामने है, कि सिक्षप को क्या स्विकार करना चाहिए, आचार संधिता, सिक्षप की भी एक अपनी आचार संधिता होती है, उसको अपनाना चाहिए, अपना वेक्तिकत कारे करना चाहिए, धार्मिक विचार अपनाना चाहिए, या अपनी जार्ट को चाहिए तो सिख्षक का सबसे प्रमु रूप जो है उसको स्विकार करता है वह है सिख्षक की आचार सनुटा अंति प्रशन एक सिख्षक को ब्रितिक संतोज ब्रितिक संतोज का मत्द यह है कि जो वह कारे कर रहा है जिस पेशे को अपनाया है चाहिए तो सिख्षक को ब्रितिक संतोज कब प्राब्त दाता है जब अच्छा पोसाग पहन लेता है पहला विकर्ण दूसरा अच्छी सेलरी मिलती है तीसरा उसका सैच्छी अस्तर उचा है और चौथा उसके पदटी प्रसंसा होगी है तो आप ध्यान दें कि पोसाग से सिख्षक को ब्रतिक संतोज नहीं प्राब्त होता है वेतन ब्रदी से उसको संतोज प्राब्त नहीं होना चाहिए पद की प्रसंसा होने पर बड़ाई होने पर भी संतोज नहीं मिलता है यदि उसका सैच्छी अस्तर उचा है तो वह विद्यारती की नजर में अपने आप उ इसमें से आज हमें आपको लिए 10 प्रश्ण कराया है इस सभी प्रश्णों का अभी आप अगर एक तरह से गूल भी जा रहे होंगे तब भी इसका हम आपको पीडे बीसी के साथ जोड़ दे रहे हैं आइंसर के साथ आप इसको मेलान कर लेंगे और इस प्रश्णों को आप अच्छे से खल करें और इस प्रश्ण को चुने अधिक से अधिकी स्कोर करें धन्यवाद